Hello everyone, welcome to this video. आज की इस वीडियो में हम करेंगे टेंथ क्लास के math का chapter 2, उसके exercise 2.2। 2.1 एक्सरसाइज है, उसके अंदर क्या है कि हमें ग्राफ देके वैल्यूज़ पूछ ली गई है भी कितने नंबर ऑफ जीरोज़ होंगे, तो वो जितनी बार एक्स एक्सिस पे कट करेंगे उतनी बार उसके नंबर ऑफ जीरोज़ होंगे। सो अब है, हम करेंगे exercise 2.2। इसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, find the zeros of following Quadratic polynomials. ये हमें यहाँ पे Quadratic polynomials दिए हैं, इनके हमें जीरोज़ फाइंड आउट करने हैं and verify the relationship between the zeros and the coefficient. फिर जो ये इसके जीरोज़ फाइंड आउट कर लेंगे, उनके बीच की रिलेशन एंड जो ये कोफिशिएंट है इनके, इनके बीच हमें जो रिलेशनशिप है उसको वेरीफाई करके दिखाना है। हमने जब इसका इंट्रोडक्शन वाला पार्ट किया था तो उसके अंदर हमने देखा था भी अल्फा प्लस बीटा यानी सम ऑफ जीरोज़ किसके इक्वल होता है, minus b by a, and product of zeros alpha into beta is equal to c by a. ये हमें लास्ट में मतलब पहले जीरोज़ फाइंड आउट करने, फिर इसके बाद ये वेरीफाई करके दिखाना है। तो सबसे पहले फर्स्ट पार्ट को सॉल्व करते हैं। इसके अंदर क्या है, x square minus two x minus eight ये है। अब हमें ये देखिए एट यहाँ पे क्या है, वन है, एट इंटू वन वन आया जाएगा। इसका मतलब हमें इस एट को टू पार्ट्स में ब्रेक करना है, जिनका मल्टीप्लाई करने पे एट आए एंड जिनका सम ये टू आए। तो हम क्या कर सकते हैं, minus two sorry minus four into two, इसको माइनस एट आए, एट नहीं क्योंकि इसके आगे माइनस का साइन है। So minus two into minus four into two क्या आ जाएगा, माइनस एट आएगा। सो हम इस टू एक्स को ऐसे ब्रेक करके लिख देंगे, एक्स स्क्वेयर माइनस का four x plus two x minus eight. अब देखिए minus four x plus two x क्या आ जाएगा, माइनस टू एक्स, और यहाँ माइनस टू एक्स ही तो है। यहाँ से अब हम करते हैं एक्स को कॉमन ले लिया तो अंदर वैल्यू क्या आ गई, एक्स माइनस फोर प्लस में टू को इन दोनों में से कॉमन लिया तो एक्स माइनस फोर। अब यहाँ से इसके फैक्टर्स क्या आ गए, एक तो एक्स प्लस टू एंड दूसरा एक्स माइनस फोर, ये दो फैक्टर्स आ गए इस Quadratic polynomial के। तो ये फैक्टर्स है। अब इनके जीरोस फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, इन दोनों फैक्टर्स को अलग अलग जीरो के इक्वल पुट करवाएंगे। X plus two is equal to zero, यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ गई, माइनस टू आ गई। X minus four is equal to zero, then x की वैल्यू क्या आ गई, फोर आ गई। ये तो आगे इसके दोनों जीरोस हमने जो ये फाइंड आउट करने थे। आगे क्या करना है, हमें इनको वेरीफाई करवाना है इस रिलेशनशिप को। तो ये हमने ले लिया अल्फा है, ये हमने ले लिया बीटा है। देन अल्फा प्लस बीटा किसके इक्वल आ जाएगा, माइनस टू प्लस का फोर, वैल्यू क्या आ गई, टू। अब देखिए यहाँ पे अगर हम इस फॉर्म में लिखेंगे माइनस बी बाई ए, यहाँ पे बी क्या होगा, जो एक्स का कोफिशिएंट होगा, तो हम क्या लिखेंगे, माइनस बी यहाँ पे क्या, माइनस बी बाई ये लिख लेते हैं, माइनस बी यहाँ पे क्या है, माइनस का टू, ये हो गया माइनस का टू अपॉन में ए, यानी कि जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है वन, तो ये हो गया वन, ये माइनस इंटू माइनस क्या हो गया टू बाई वन, वैल्यू क्या आ गई टू, ये भी टू वैल्यू आई एंड ये भी, मतलब इनका जो सम है वो तो हमने वेरीफाई करवा दिया। अब आगे क्या करवाना है, इसका प्रोडक्ट भी वेरीफाई करवाना है, तो प्रोडक्ट क्या होगा इन दोनों नंबर्स का, अल्फा इंटू बीटा क्या हो जाएगा, माइनस टू इंटू में फोर, वैल्यू क्या आ गई माइनस एट आ गई। अब अगर हम इसको इस फॉर्म में लिखेंगे c by a, c by a, यहाँ पे सी क्या है, यहाँ पे सी की वैल्यू ये कांस्टेंट टर्म, ये क्या है minus eight, so minus eight by one. So यहाँ पे इसका प्रोडक्ट भी वेरीफाई हो गया, यानी ये माइनस एट आया था, ये भी माइनस एट बाई वन क्या हो जाएगा, माइनस एट हो जाएगा। अब हम आगे करते हैं इसका थर्ड पार्ट, सेकंड पार्ट है वो आप खुद से ट्राई करना। इसका थर्ड पार्ट क्या है, six x square minus three minus seven x, इसको रीअरेंज करके लिख लेंगे six x square minus seven x minus में थ्री। अब हमें यहाँ पे सेवन एक्स जो ये है इसको कैसे ब्रेक करना है, देखिए सिक्स इंटू माइनस थ्री क्या आ जाएगा माइनस एटीन, यानी कि सेवन के इस तरीके से इस सेवन को ब्रेक करना है कि जब उन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करवाएं तो वो माइनस एटीन आए एंड उनको ऐड करवाएं तो माइनस सेवन आए। तो यहाँ क्या हो सकता है minus nine and two plus का टू। अब देखिए इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाएंगे तो माइनस का एटीन आएगा एंड इन दोनों का सम करेंगे तो माइनस सेवन आएगा। सो यहाँ हम लिख लेंगे six x square minus nine x plus में टू एक्स माइनस का थ्री, ये हमने लिख लिया। अब यहाँ से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, थ्री एक्स, थ्री एक्स जब हमने कॉमन लिया तो यहाँ क्या रहेगी वैल्यू टू एक्स माइनस का थ्री प्लस में यहाँ तो इन दोनों में कुछ कॉमन है ही नहीं, यहाँ से वन कॉमन लिया, वैल्यू क्या आ गई टू एक्स माइनस थ्री। अब यहाँ से इसके दो फैक्टर्स क्या हो गए इस पॉलिनोमियल के, एक तो हो गया three x plus one, second हो गया टू एक्स माइनस थ्री। अब जीरोस फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, इन दोनों को जीरो के इक्वल पुट करवा देंगे अलग अलग। Three x plus one is equal to zero, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये वन इस साइड जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, ये थ्री यहाँ मल्टीप्लिकेशन में एक्स के, तो यहाँ जाके डिवीजन हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। So x is equal to minus one by three हो गया। और क्या है two x minus three is equal to zero. अब यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी थ्री बाई टू। सो हमने इसके दोनों जीरोस फाइंड आउट कर लिए। अब इनको वेरीफाई करवाना है सम एंड प्रोडक्ट को, तो इन दोनों का सम क्या होगा, अल्फा प्लस बीटा, ये किसके इक्वल आना चाहिए माइनस बी बाई ए। यहाँ पे अल्फा ये ले लिया हमने एंड बीटा ये ले लिया, तो अल्फा की जगह हम लिखेंगे minus one by three plus में बीटा की जगह Three by two is equal to यहाँ पे माइनस बी, यानी कि जो एक्स का कोफिशिएंट है वो क्या है, वो है माइनस का सेवन, तो माइनस तो एक है ही बार, और ये माइनस का सेवन हो गया अपॉन में ए, ए की वैल्यू क्या है, सिक्स है। सो ये हो गया, वैल्यू आ गई सेवन बाई सिक्स। अब इस साइड देखते हैं हम, थ्री एंड टू यानी ये दोनों अलग अलग है, तो इसका एलसीएम क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। अब इसका एलसीएम सिक्स आया तो ये क्या हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, यानी ये तो हो जाएगा माइनस टू, प्लस में ये है टू टू थ्री जा, यानी थ्री पे जा रहा है तो थ्री इंटू थ्री ये आ जाएगा नाइन। ये वैल्यू क्या आ जाएगी, seven by six, nine minus two क्या आ गया सेवन, और दूसरी साइड क्या है सेवन बाई सिक्स। सो ये इनका सम हमने वेरीफाई करवा दिया। अब है प्रोडक्ट की बारी, इनका प्रोडक्ट क्या आएगा, अल्फा इंटू बीटा। यहाँ पे ये वैल्यू क्या आनी चाहिए, सी बाई ए। अल्फा क्या है इसका, minus one by three, and beta की वैल्यू क्या है, थ्री बाई टू। ये किसके इक्वल आना चाहिए, सी बाई ए। यहाँ पे सी की वैल्यू क्या है, माइनस का थ्री बाई में ए, ए क्या है सिक्स। सो ये वैल्यू क्या आ जाएगी, इस थ्री से ये थ्री कैंसिल हो जाएगा, वैल्यू क्या आएगी इस साइड माइनस वन बाई टू, इस साइड क्या आ गया थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, इस साइड भी माइनस वन बाई टू आ गया। सो इसका प्रोडक्ट भी वेरीफाई हो गया। यही तो हमें करना था भाई, पहले इनके जीरोस फाइंड आउट करने हैं, फिर बाद में इनके सम एंड इनके प्रोडक्ट को वेरीफाई करवा के दिखाना है। अब, अब नेक्स्ट करते हैं इसका फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट क्या है, four u square, four u square plus में एट यू। यहाँ पे जो कांस्टेंट टर्म है वो एब्सेंट है, वो हमने ले लिया, प्लस में जीरो है। तो देखिए यहाँ पे एक बार हम इन दो को ही सोल्व करवाते हुए चल रहे हैं। यहाँ से हम दो, इन दोनों में से फोर यू कॉमन लिया तो अंदर क्या रह गया, यू प्लस में यू प्लस में टू। यहाँ से देखिए दो फैक्टर्स आ गए इस इक्वेशन के, एक तो फोर यू एंड दूसरा यू प्लस में टू। तो इनके जीरोस फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, इन दोनों को जीरो के इक्वल पुट करवाएंगे। Four u is equal to zero, यहाँ से यू की वैल्यू क्या आ जाएगी zero, and u plus two is equal to zero, यहाँ से यू की वैल्यू क्या आएगी माइनस टू। ये हमने ले लिया अल्फा, ये है बीटा। तो इन दोनों का सम क्या होगा, sum of zeros alpha plus beta is equal to minus b by a. Alpha यहाँ पे क्या है जीरो एंड बीटा यहाँ पे क्या है minus two is equal to minus of b क्या होता है जो मतलब कि इसके एक पावर का कोफिशिएंट है, तो यहाँ पे यू बी है एट एंड अब ए क्या है यू स्क्वायर का कोफिशिएंट, ये क्या है फोर। वैल्यू क्या आ गई इस side minus two, four two जा एट होता है तो उस साइड भी माइनस टू आ गई। सो ये इनका सम तो वेरीफाई हो गया। अब प्रोडक्ट को वेरीफाई करवाने के लिए क्या करेंगे, प्रोडक्ट होता है सी बाय ए। यहाँ पे अल्फा जीरो है, बीटा माइनस टू है इज इक्वल टू, यहाँ पे सी क्या है, कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म क्या है यहाँ पे जीरो है, सो जीरो अपॉन में ए, ए क्या है फोर, जीरो बाय समथिंग करेंगे तो वैल्यू क्या आएगी zero, and zero into something करेंगे तो वो भी जीरो, यानी कि इनका प्रोडक्ट भी यहाँ पे वेरीफाई हो गया। अब इसके बाद नेक्स्ट है फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट के अंदर क्या है, टी स्क्वेयर माइनस फिफ्टीन। यहाँ पे जो टर्म आती है मतलब एक वैल्यू वाली, यानी कि बी के वैल्यू, बी का जो कोफिशिएंट एंड बी की जो वैल्यू है वो यहाँ पे एबसेंट है। तो यहाँ पे देखिए बी की जगह तो हमारे यहाँ जीरो है एंड सी यहाँ पे माइनस फिफ्टीन है, ए यहाँ पे वन है। अब यहाँ इसके वो निकालेंगे, सबसे पहले जीरो जीरोस निकालने के लिए क्या करेंगे, टी स्क्वेयर माइनस इस फिफ्टीन को क्या लिख सकते हैं, रूट फिफ्टीन का स्क्वेयर, ये रूट से रूट हटके फिफ्टीन ही आ जाएगा, हमने ये लिख लिया। तो अब यहाँ पे कौन सी आइडेंटिटी लग जाएगी, A square minus B square हो तो इसकी वैल्यू किसके इक्वल आती है, A minus B into A plus B. So इस टी स्क्वेयर माइनस रूट फिफ्टीन के स्क्वेयर को अलग अलग लिख देंगे, टी माइनस रूट फिफ्टीन इंटू में टी प्लस रूट फिफ्टीन। यहाँ से ये दो फैक्टर्स आ गए इस पॉलिनोमियल के, इनको जीरो के इक्वल पुट करवाएंगे तो इसके जीरोस फाइंड आउट हो जाएंगे। देन यहाँ से t minus root fifteen is equal to zero, यहाँ से टी की वैल्यू क्या आ गई, रूट फिफ्टीन आ गई, ये माइनस का उस साइड जाके प्लस का हो जाएगा। दूसरा क्या है, t plus root fifteen is equal to zero, तो यहाँ से ये माइनस का हो जाएगा उस साइड जाके, तो यहाँ से टी की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस रूट फिफ्टीन। ये इसका अल्फा है, ये हमने मान लिया बीटा है। तो यहाँ पे इसमें पुट करवाएंगे अब, यानी कि सम ऑफ जीरोस वेरीफाई करवाएंगे। यहाँ हम अल्फा की जगह क्या पुट करेंगे, रूट फिफ्टीन प्लस में बीटा की जगह क्या आ जाएगा, minus root fifteen is equal to minus B by A. यहाँ पे बी की वैल्यू क्या है, जीरो, यहाँ हमने लिख दिया माइनस ऑफ जीरो अपॉन में ए की वैल्यू क्या है, वन। यहाँ से ये मा-, ये सॉरी प्लस, ये प्लस का है, ये माइनस का है, ये दोनों ऐड होके वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो। इस साइड जीरो है ही, zero into zero, sorry zero is equal to zero. ये यहाँ पे इनका सम वेरीफाई हो गया। प्रोडक्ट वेरीफाई करवाने के लिए क्या करेंगे, अल्फा इंटू बीटा, इन दोनों जो ये जीरोज हमने फाइंड आउट किए इनकी प्रोडक्ट करवाएंगे, वो क्या होगा, सी बाई ए के, सी बाई ए के इक्वल आना चाहिए। यहाँ पे अल्फा की वैल्यू क्या है, रूट फिफ्टीन, बीटा की वैल्यू क्या है, minus root fifteen is equal to, यहाँ पे सी की वैल्यू क्या है, माइनस फिफ्टीन, माइनस फिफ्टीन, ए की जगह क्या आएगा, वन। ये देखिए यहाँ पे root fifteen into root fifteen value क्या हो जाएगी, फिफ्टीन, और ये माइनस का साइन ये आ जाएगा बाहर। सो ये वैल्यू क्या आ गई, minus fifteen is equal to minus fifteen by one, ये क्या हो गया, माइनस फिफ्टीन, यानी कि इनका प्रोडक्ट भी वेरीफाई हो गया। अब नेक्स्ट करेंगे इसका सिक्स्थ पार्ट।
अब नेक्स्ट है इसका sixth part, three x square minus x minus four. यहाँ पे देखिए वैल्यू क्या आनी चाहिए, ये माइनस एक्स है, इसको किस प्रकार से ब्रेक करेंगे, माइनस फोर इंटू थ्री, इन दोनों की मल्टीप्लाई करवाई तो वैल्यू क्या आ रही है माइनस ट्वेल्व। यानी कि इस माइनस एक्स को ऐसे दो नंबर्स में ब्रेक करें जिनको ऐड करने पे तो वैल्यू माइनस वन आई एंड उनको मल्टीप्लाई करवाने पे माइनस ट्वेल्व आई। तो हम इनको क्या लिख सकते हैं, माइनस फोर एंड थ्री लिख सकते हैं। थ्री एक्स स्क्वेयर प्लस में three x minus four x minus four. अब यहाँ देखिए फोर माइनस का फोर एक्स प्लस का थ्री एक्स वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस का x and three into four value क्या आ जाएगी ट्वेल्व, और यहाँ माइनस का साइन है ही, सो माइनस ट्वेल्व आ जाएगी वैल्यू। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, इन दोनों में से थ्री एक्स कॉमन लिया तो वैल्यू क्या रहेगी अंदर, एक्स प्लस में वन, यहाँ माइनस का हमने फोर कॉमन ले लिया तो वैल्यू क्या रहेगी एक्स प्लस वन। इसके दो फैक्टर्स आ गए three x minus four and x plus one. अब जीरोस फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, इन दोनों फैक्टर्स को अलग अलग जीरो के इक्वल पुट करवा देंगे। Minus three x is equal to four, यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी फोर बाई थ्री, ये हो गया इसका alpha, and x plus one is equal to zero, यहाँ से एक्स की वैल्यू आएगी माइनस वन, ये हो गया इसका बीटा। तो sum of zeros alpha plus beta किसके इक्वल होता है, minus b by a. Alpha यहाँ पे क्या है four by three and beta यहाँ पे क्या है minus one is equal to, ये माइनस बी, बी क्या है यहाँ पे माइनस का वन है और एक माइनस बाहर है अपॉन में ए, ए क्या है यहाँ पे थ्री। जब इसको सॉल्व करवाएंगे तो वैल्यू क्या आएगी फोर, ये थ्री यहाँ मल्टीप्लाई में आ जाएगा माइनस थ्री बाई में थ्री, फोर माइनस थ्री क्या आ जाएगी वैल्यू वन, वन बाई थ्री आ गई। अब इस साइड सॉल्व करेंगे तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो गया, तो ये वैल्यू क्या आ गई वन बाई थ्री, यानी इसका सम तो वेरीफाई हो गया, दोनों values one by three one by three आ रही है। अब प्रोडक्ट और देखना हो तो प्रोडक्ट क्या होता है, alpha into beta is equal to c by a. यहाँ पे अल्फा हमारा क्या है four by three into beta क्या है माइनस का one is equal to c क्या है यहाँ पे माइनस फोर एंड ए यहाँ पे क्या है थ्री। जब इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करवाए तो वैल्यू क्या आएगी माइनस फोर बाई थ्री एंड दूसरी साइड क्या है माइनस फोर बाई थ्री, यानी कि इसका प्रोडक्ट भी वेरीफाई हो गया कि दोनों मतलब इस तरीके से एंड इस तरीके से दोनों तरीके से सेम ही आ रहा है। सो यहाँ पे ये फर्स्ट क्वेश्चन होता है कंप्लीट। अब नेक्स्ट है इसका question number two, find a quadratic polynomial each with the given numbers as the sum and product of its zeros respectively. यहाँ पहले फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर हमसे क्या पूछा था, Quadratic polynomials देके हमें उसके जीरोस फाइंड आउट करने थे और उसके सम एंड प्रोडक्ट को वेरीफाई करवाना था। बट अब हमें यहाँ पे क्या है, ये सम एंड इसका प्रोडक्ट तो हमें गिवन है, हमें ये Quadratic polynomial फाइंड आउट करना है। तो जब भी हमें सम एंड इसके प्रोडक्ट गिवन हो तो जो Quadratic polynomial होता है उसका फॉर्मेट होता है ये x square minus alpha plus beta into x plus में अल्फा बीटा। अब ये क्या है यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा, ये क्या है sum of zeros and alpha into beta ये क्या है प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। यानी कि जब भी Quadratic polynomial आएगा तो उसके अंदर ये जो टर्म होती है कांस्टेंट टर्म, ये इस, इसका प्रोडक्ट ऑफ जीरोज होता है एंड जो ये एक्स के साथ जो कोफिशिएंट होता है वो सम ऑफ जीरोज होता है। सो, इनकी वैल्यूज इस, ये तो है सम ऑफ जीरोज, ये है प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। हर एक टर्म के अंदर जो फर्स्ट टर्म है वो sum of zeros and second term product of zeros है। तो हमें यहाँ सिंपली इसमें पुट करवाना है और Quadratic polynomial बनाना है। तो फर्स्ट पार्ट को सॉल्व करते हैं। देखिए x square minus alpha plus beta की जगह वैल्यू क्या आ जाएगी, ये इसका सम है, ये आ जाएगा वन बाई फोर इंटू में एक्स प्लस में माइनस का वन आ गया क्योंकि प्रोडक्ट हमें कितना गिवन है माइनस वन। सो वैल्यू क्या आ जाएगी x square minus one by four x minus का वन। अब यहाँ से फोर एलसीएम ले लेंगे इन सब का। जब इसका फोर एलसीएम लिया तो ये यहाँ आ जाएगा, मल्टीप्लाई होगा four x square minus one into four, ये इस साइड जाके फोर जीरो हो जाता है। तो इसका Quadratic polynomial क्या आ जाएगा four x square minus x minus four, ये हो गया Quadratic polynomial. अब देखिए सेकंड पार्ट जो है वो आप खुद से ट्राई करना, बस सेम अल्फा प्लस बीटा की जगह रूट टू पुट करना है, अल्फा इंटू बीटा की जगह वन बाई थ्री पुट करना है, फिर थ्री एलसीएम आ जाएगा, थ्री को इन सबसे मल्टीप्लाई करवा देना। अब हम करेंगे थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में क्या है, ये तो है सम ऑफ जीरोज एंड ये है प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, इसकी वैल्यू इसमें पुट करवाएंगे तो वैल्यू क्या आ जाएगी x square minus alpha plus beta की जगह क्या आएगा जीरो इंटू में एक्स, आगे क्या है प्लस अल्फा इंटू बीटा की जगह रूट फाइव, तो वैल्यू क्या आ गई एक्स स्क्वायर प्लस में रूट फाइव, क्योंकि जीरो इंटू एक्स वैल्यू क्या आ जाएगी जीरो। सो ये हो गया इसका third part solve. Fourth part के अंदर दोनों वैल्यू वन वन है, यहाँ भी वन आ जाएगा, यहाँ भी वन आ जाएगा, वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ फोर्थ पार्ट यहाँ सोल्व करते हैं तो वैल्यू आ जाएगी x square minus one into x plus में वन, वैल्यू क्या आएगी x square minus x plus में वन। ये हो गया फोर्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट के अंदर क्या है minus one by four plus one by four put करना है, तो x square minus minus one by four into में एक्स प्लस में वन बाई फोर, ये है अल्फा प्लस बीटा, ये है अल्फा इंटू बीटा, जिस तरीके से ये गिवन था इसमें पुट करवा दिया। तो वैल्यू क्या आएगी एक्स स्क्वायर, ये माइनस का ये माइनस ये हो गए, दोनों मल्टीप्लाई होके plus plus one by four x plus one by four, यहाँ से फोर इसका एलसीएम आ जाएगा, वैल्यू क्या आ जाएगी फोर एक्स स्क्वेयर प्लस में एक्स प्लस में वन, ये फोर दूसरी साइड जाके जीरो हो जाता है। सो Quadratic polynomials क्या आ जाएगा, फोर एक्स स्क्वेयर प्लस में एक्स प्लस में वन। ये हो गया इसका फिफ्थ पार्ट। सिक्स्थ पार्ट के अंदर क्या है, सिंपली वैल्यू ही तो पुट करवानी है, एक्स स्क्वेयर माइनस यहाँ पे सम की जगह क्या आ जाएगा, फोर इंटू एक्स प्लस में यहाँ प्रोडक्ट क्या है वन। सो ये हो गया सिक्स्थ पार्ट भी यहाँ कंप्लीट। ये एक्सरसाइज होती है यहीं पे कंप्लीट।